गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। वोकैबुलरी से पहला वर्ड है आज का कंसेंसस। कंसेंसस यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। कंसेंसस का मतलब होता है किसी बात पर आम सहमति बनना, राजी होना किसी चीज़ के लिए, सर्वसम्मति, उसे बोला जाएगा consensus. A consensus is general agreement among a group of people. Synonyms आप देख सकते हैं एग्रीमेंट, अकॉर्ड, यूनिटी और कॉन्करेंस। एंटोनिम्स है डिसएग्रीमेंट, डिसेंशन और कन्फ्लिक्ट। एग्जाम्पल देख लीजिए, the two parties have reached a consensus. किन्हीं दो राजनीतिक दलों की बात हो रही है, दो पार्टीज की बात हो रही है कि वो एक, अ, उन पे किसी, ओ, उनके आपस में किसी बात पर आम सहमति बन गई है, वो किसी बात पर सहमत हो चुके हैं। अगला हमारा शब्द है रिपीलिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रिपीलिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ को कैंसिल करना, खंडन करना, निरस्त करना, रद्द करना। एडिटोरियल में बात की गई है, कृषि के जो तीन कानून हैं सरकार ने आ, मतलब वो रद्द कर दिए गए, उनका खंडन मतलब कैंसिल कर दिए गए हैं, वो वापस ले लिए गए हैं, तो इसके बारे में बात हुई है। To officially make a law no longer valid. Synonyms आप देख सकते हैं रिवोक, कैंसिल, अबॉलिश और अब्रोगेशन। एंटोनिम्स एनेक्टिंग, मैंडेट, एग्री और अलाउ। एग्जाम्पल देख लीजिए, the Labour Party repealed the act. तो लेबर पार्टी की बात एग्जाम्पल मैंने किया है कि uh, जो लेबर पार्टी है उसने किसी तरह का जो कानून है वो निरस्त कर दिया है, रद्द कर दिया है। अगला हमारा शब्द है डिफिटिज्म। डिफिटिज्म यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिफिटिज्म का मतलब होता है असफल होने की आशंका होना या फिर पराजयवाद या हमारी निराशावादी सोच, उसे बोला जाएगा defeatism. The attitude of expecting something to end in failure. Synonyms देख लीजिए, पेसिमिज्म, होपलेसनेस, डिस्पेयर और नेगेटिविटी। एंटोनिम्स है कॉन्फिडेंस, होप, ऑप्टिमिज्म और चीयरफुलनेस। एग्जाम्पल देख लीजिए, the mood of economic defeatism. तो ये इस तरह से बात की इकोनॉमी के फेलियर की आशंका जताई जा रही है, इस तरह की मैंने एग्जाम्पल दिया है आपको। अगला हमारा शब्द है हॉस्टाइल। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। हॉस्टाइल का मतलब होता है किसी से अच्छा बिहेव ना करना, या हम बोल सकते हैं शत्रुता रखना किसी से, या मतलब बुरी तरह से बिहेव करना, अच्छे विचार ना रखना किसी के प्रति, या किसी चीज़ का विरोधी होना, प्रतिकूल प्रभाव पड़ना किसी चीज़ का, उसे बोला जाएगा hostile. Having very strong feelings against somebody और समथिंग। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अनफ्रेंडली, अग्रेसिव, एंटागोनिस्टिक और बेलिजरेंट। एंटोनिम्स है फ्रेंडली, काइंड, पीसफुल और नाइस। एग्जाम्पल देख लीजिए, they are very hostile to any change. किन्हीं व्यक्तियों की बात हो रही है कि किसी तरह का कोई बदलाव होना था, चेंज होना था, वो उसके बिल्कुल खिलाफ थे, उसको बिल्कुल विरोधी थे। अगला हमारा शब्द एग्रावेशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एग्रावेशन का मतलब होता है पहले ही किसी तरह की कोई समस्या है या कोई प्रॉब्लम है तो उसको और ज़्यादा से बिगाड़ देना, उसे बोला जाएगा एग्रावेशन। या किसी को भड़काना, उकसाना, तो उस कंटेक्स्ट में भी इस वर्ड का हम यूज़ कर सकते हैं एग्रावेशन का। Action that makes a problem और डिजीज और इट्स सिम्टम्स वर्स। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं इरिटेशन, अनॉयंस और एक्सेस्परेशन।
प्रोवोकेशन। एंटोनिम्स है कंफर्ट, कन्वीनियंस, प्लेजर और रिहेबिलिटेशन। एग्जाम्पल देख लीजिए, the aggravation of her condition resulted from lack of care. तो किसी लेडी की बात हो रही है कि उसकी स्वास्थ्य खराब है या कुछ भी उसकी जो स्थिति है उसकी केयर नहीं की गई तो उसकी जो स्थिति है और ज़्यादा से वो बिगड़ गई और ज़्यादा से ख़राब हो गई due to lack of care. अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टेलमेट का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई अवरोध होना, गतिरोध की स्थिति, अवरोध की स्थिति, उसे बोला जाएगा stalemate. A situation in an argument in which neither side can win और मेक एनी प्रोग्रेस। सिनोनिम्स है डेडलॉक, इम्पैस, स्टैंड स्टिल और स्टैंड ऑफ। एंटोनिम्स है प्रोग्रेस, एडवांस, हेडवे और एडवांसमेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, this stalemate must be resolved promptly. तो किसी भी काम में किसी तरह के गतिरोध या अवरोध की बात हो रही है कि इस अवरोध को, इस गतिरोध को जितना जल्दी हो सके रिजॉल्व, सुलझा लिया जाना चाहिए। अगला हमारा शब्द है एम्बिगियस। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्बिगियस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि एक से अधिक अर्थ लगाए जाएं, जिसके मतलब अस्पष्टता होना, समझ में ना आने वाली जल्दी जल्दी, जो कि एक से अधिक अर्थ को, जिसके, जिस बात के एक से अधिक मतलब निकाले जा सके, या ऐसी कोई चीज़ जो बिल्कुल अस्पष्ट हो, जो जल्दी जल्दी समझी ना जाए, that is called ambiguous. If you describe something as ambiguous, you mean that it is unclear और confusing because it can be understood in more than one way. Synonyms है वेग, अनक्लियर, इक्विवोकल और अनसर्टेन। एंटोनिम्स है क्लियर, डेफिनेट, एक्सप्लिसिट और ऑब्वियस। एग्जाम्पल देख लीजिए, this agreement is very ambiguous and open to various interpretations. किसी तरह के समझौते की बात की जा रही है कि इस समझौते के बारे में काफ़ी अस्पष्टता है, मतलब काफ़ी सारे मीनिंग इस समझौते को जो है वो निकाले जा सकते हैं, मतलब क्लैरिटी नहीं है इस समझौते के बारे में। अगला हमारा शब्द है स्टेपल। स्टेपल यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एक, एक तो स्टेपल होता है जिससे हम स्टेपल करते हैं अपनी बुक्स को, जब कवर करते हैं बुक्स को, एक वो स्टेपल भी होता है। यहाँ स्टेपल का मतलब लिया गया है किसानों की जो मुख्य फसल होती है, उपज या अनाज जो हम खाते हैं, मतलब प्रमुखता दिखाना चाह रहे हैं हम किसी चीज़ की, कोई मुख्य चीफ या प्रधान कोई चीज़ प्राइमरी, यहाँ फसल की बात की गई है एडिटोरियल में, that is called staple. A staple food, product or activity is one that is basic and important in people's everyday lives. Synonyms है basic, main, primary और chief. Antonyms है minor, secondary, inessential और unnecessary. Example देख लीजिए, rice is the staple food of more than half the world's population. तो मैंने एग्जाम्पल दिया है कि जो चावल है वो विश्व की आधी से ज़्यादा जनसंख्या जो है उसका मेन वो प्रधान जो है वो फूड है। काफ़ी सारे लोग जो है चावल को खाते हैं, तो आजीविका मतलब जीवित रहने के लिए half of the population of the world वो चावल इम्पॉर्टेंट एक फसल है, उपज है।
अगला हमारा शब्द है अबंडेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अबंडेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का आवश्यकता से अधिक मात्रा में होना, प्रचुर मात्रा में होना, that is called abundant. Something that is abundant is present in large quantities. Synonyms है प्लेंटीफुल, एम्पल, रिच और बाउंटिफुल। एंटोनिम्स है स्कैर्स, रेयर, इनसफिशिएंट और लैकिंग। एग्जाम्पल देख लीजिए, there is an abundant supply of cheap labour. किसी जगह की बात हो रही है कि वहाँ पे सस्ती जो लेबर है, काम करने वाले हैं, बहुत अधिक मात्रा में वहाँ पे मिल जाते हैं, वहाँ पे लेबर सस्ती है। अगला हमारा शब्द है कोरोनेशन, और ये दूसरा जो एडिटोरियल दिया गया, आप हेडिंग भी देख लीजिएगा, क्रिकेट के बारे में दिया गया है। कोरोनेशन का मतलब यहाँ पे नाउन की तरह ये वर्ड यूज़ हुआ है, इसका मतलब होता है, वैसे एडिटोरियल में जो इसका मतलब लिया गया है, विराट कोहली को आ, सिर्फ टेस्ट की मतलब चेंज कर दिया गया है जो कप्तानियाँ हैं, तो विराट कोहली अब सिर्फ टेस्ट क्रिकेट के कप्तान रहेंगे और ओडीआई और टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी के जो टी ट्वेंटी जो कैप्टन है वो रोहित शर्मा बनाए गए हैं, तो इसके बारे में बात की गई है। That is called coronation. तो coronation is a ceremony at which a king और क्वीन is crowned. तो यहाँ कप्तानी की बात मैंने आपको बता दी एडिटोरियल में। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं, इन्वेस्टिचर, क्राउनिंग, इंस्टॉलेशन और इनॉग्रेशन। एंटोनिम्स है डिपोजिशन, अनइंस्टॉल, बैन और बेसिस। एग्जाम्पल देख लीजिए, Akbar's coronation took place on fourteen of Feb 1556। तो अकबर का जो राज्याभिषेक हुआ वो चौदह फरवरी 1556 को हुआ था। अगला हमारा शब्द है ट्रांसपायर्ड, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। ट्रांसपायर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का नॉलेज में आना, सबकी घटित होना कोई चीज़, उसे बोला जाएगा transpired. When something transpires, it happens. Synonyms है occurred, happened, eventuated, developed or resulted. Antonyms है detached, disappear, evaporated, melted or vanished. Example देख लीजिए, nothing is known as yet about what transpired at the meeting. कि किसी तरह की कोई बैठक की बात की जा रही है, मीटिंग की बात की जा रही है कि अब ये रिवील नहीं हुआ है कि मीटिंग में क्या डिस्कशंस हुई, किन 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 चीज़ों के बारे में बातें हुई, ये भी रिवील नहीं हुआ है। अगला हमारा शब्द रिलेंक्विश, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रिलेंक्विश का मतलब होता है किसी भी चीज़ को छोड़ देना, त्याग देना, गिव अप करना, दैट इज कॉल्ड रिलेंक्विश, या किसी चीज़ को छोड़ के चले जाना, किसी को छोड़ के चले जाना। If you relinquish something such as power और control, you give it up. Synonyms है गिव अप, अबंडन, रिनाउंस और सरेंडर। एंटोनिम्स है कीप, रिटेन, होल्ड और एक्वायर। एग्जाम्पल देख लीजिए, he does not intend to relinquish power. वो बिल्कुल भी किसी तरह की कोई आ, किसी के पास कोई अथॉरिटी थी, कोई पावर थी, तो उसे वो बिल्कुल भी त्याग कर, उसका त्याग करने के लिए वो व्यक्ति बिल्कुल भी तैयार नहीं था। अगला हमारा शब्द है रेन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रेन का मतलब होता है ये जो घोड़े में लगाम होती है, घोड़े को कंट्रोल करने के लिए, हॉर्स को कंट्रोल करने के लिए आप देख देख पा रहे हैं इनके मुंह में, इसके मुंह में जो लगाम है, उसे बोला जाता है रीन। या किसी भी चीज़ को अपने कंट्रोल में लेना, एडिटोरियल में एक बात की गई है, किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ की बागडोर संभालना, नियंत्रण करना किसी चीज़ को, उसे बोला गया है rein. If you keep a tight rein on someone you control them firmly. Synonyms देख सकते हैं आप, कंट्रोल, रिस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट और रूल। एंटोनिम्स है फ्री, एक्सीलरेट, इंडिपेंडेंस और अनकंट्रोल। एग्जाम्पल देख लीजिए, Anil Kumble will take over Indian cricket team reins for a one year, कि अनिल कुंबले को एक साल के लिए जो है वो इंडियन क्रिकेट टीम का जो है वो बागडोर दे दी गई है। अगला हमारा शब्द है रैंकल। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। रैंकल का मतलब होता है कोई बात, किसी ने कोई बात बोली है और वो हमें चुभ जाए, या हम बोल सकते हैं हमें वो इरिटेट कर दे, अनॉय कर दे, हमें गुस्सा दिला दे, उसे बोला जाता है रैंकल, जिससे हमें दुख पहुंचे। If an event or situation rankles, it makes you feel angry or bitter afterwards because you think it was unfair or wrong. Synonyms है irritate, annoy, anger or exasperate. Antonyms है delight, please, appease or pacify. Example देख लीजिए, the only thing that rankles me is what she says about India, कि केवल उसने मुझे यही बात बुरी लगी, यही बात मुझे चुभी, जो उसने इंडिया के लिए कुछ एक शब्द कहे या कुछ एक स्टेटमेंट दी होगी, तो ये मुझे बहुत चुभा, मुझसे मुझे बहुत ज़्यादा दुख पहुंचा। अगला हमारा शब्द है मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। मैग्निफिसेंट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बहुत ही भव्य हो, शानदार हो, आलीशान, उसे बोला जाता है magnificent. If you say that something or someone is magnificent, you mean that you, you think that they are extremely good, beautiful or impressive. Synonyms आप देख सकते हैं स्प्लेंडेड, ग्रांड, एक्सीलेंट और गॉर्जियस। एंटोनिम्स है ऑफुल, ड्रेडफुल, बैड और पुअर। एग्जाम्पल देख लीजिए, this is a magnificent place. तो आप बिल्कुल आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये जो जगह है बहुत ही ज़्यादा भव्य है, बहुत ज़्यादा शानदार है। अगला हमारा शब्द है रेप्लिकेट। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। रेप्लिकेट का मतलब होता है किसी चीज़ को दोहराना या किसी चीज़ की नकल करना, प्रतिलिपि बनाना। एडिटोरियल में यूज हुआ इस वर्ड का दोहराने की सेंस में। If you if you replicate someone's experiment, work or research, you do it yourself in exactly the same way. That is called replicate. Synonyms है duplicate, copy, reproduce or repeat. Antonyms है create, originate, initiate or manufacture. Example देख लीजिए, he invited her to his laboratory to see if she could replicate the experiment. तो किसी व्यक्ति की बात की जा रही है कि किसी लड़की को या किसी महिला को वो अपनी जो प्रयोगशाला में बुलाता है और ये देखना चाहता है कि वो उस एक्सपेर किसी तरह के एक प्रयोग की बात, एक्सपेरिमेंट की बात की जा रही है कि वो देखना चाहता है कि वो उसे दोहरा पाती है या नहीं। तो ये वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। बढ़ते हैं अपने रिवीजन की तरफ। आपको कितना जो मैंने बोला पाँच दस मिनट, वो आपको कितना समझ में आया, फटाफट से ये चीज़ देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं अपने वर्ड्स को, अपने वोकैब को।
हमारा जो पहला वर्ड था वो था कंसेंसस। कंसेंसस का मतलब होता है किसी भी चीज़ पर आम सहमति बनना, एग्रीमेंट होना, मतलब राज़ी होना किसी चीज़ के लिए, that is called consensus. Next word था हमारा रिपीलिंग। रिपीलिंग का मतलब होता है किसी तरह का कोई कानून या नियम है तो उसको औपचारिक तौर पर उसको निरस्त कर देना, रद्द कर देना, तो उसको बोला गया है रिपीलिंग। नेक्स्ट वर्ड है हमारा डिफेटिज्म। डिफेटिज्म का मतलब होता है एकदम से निराशावादी सोच का होना, ऑप्टिमिस्टिक ना होना, मतलब अपना हार का डर बना रहना, उसको बोला गया है डिफेटिज्म। नेक्स्ट हमारा वर्ड है हॉस्टाइल। हॉस्टाइल का मतलब होता है किसी से मतलब शत्रुतापूर्ण व्यवहार करना या शत्रुता रखना किसी से या द्वेषपूर्ण विचार रखना किसी के प्रति, उसे बोला गया है हॉस्टाइल। अगला शब्द है हमारा एग्रावेशन। एग्रावेशन का मतलब होता है पहले ही कोई स्थिति खराब है तो उस स्थिति को और ज़्यादा खराब कर देना या किसी को गुस्सा दिला देना, दोनों कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज यूज हो सकता है एग्रावेशन। अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई अवरोध होना, कोई रुकावट होना, कोई बाधा होना, उसे बोला गया है स्टेलमेट। अगला शब्द है एम्बिग्यूअस। एम्बिग्यूअस का मतलब होता है ऐसी ऐसी बात या ऐसी स्थिति जो कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, जिसे समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आए, या ऐसी बात बोल देना जिसके एक से अधिक अर्थ निकलते हों, उसे बोला जाएगा एम्बिग्यूअस, मतलब अस्पष्टता होना किसी चीज़ में। अगला हमारा शब्द है स्टेपल। स्टेपल का मतलब यहाँ पे लिया गया था फसल से, जैसे किसानों की मुख्य फसल जो है या कोई मुख्य चीज़ हम दिखाना चाह रहे हैं, उपज को, किसानों की जो उपज है उसके लिए वर्ड यूज़ हुआ है एडिटोरियल में स्टेपल। अगला शब्द है अबंडेंट। अबंडेंट का मतलब मैंने आपको बताया कोई चीज़ हम हमारे पास आवश्यकता से अधिक मात्रा में है तो उसे दिखाने के लिए इस वर्ड का यूज़ होता है अबंडेंट का। अगला शब्द था कोरोनेशन। कोरोनेशन ये एडिटोरियल दूसरा था कि मतलब कप्तानी किसे क्रिकेट की जो टेस्ट क्रिकेट है या ओडीआई और अपना टी ट्वेंटी है उसकी कप्तानी जो है चेंज कर दी गई है, तो उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ हुआ था कोरोनेशन। ताजपोशी आप देख सकते हैं, या राज्याभिषेक करना किसी का, उसे बोला जाएगा कोरोनेशन। अगला हमारा शब्द है ट्रांसपायर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का लोगों के सामने आना, रिवील होना किसी चीज़ का या कोई घटना घटित होना, दैट इज कॉल्ड ट्रांसपायर्ड। अगला हमारा शब्द है रिलैंक्विश। रिलैंक्विश का मतलब होता है किसी चीज़ को छोड़ देना या किसी चीज़ को छोड़ के चले जाना, दैट इज कॉल्ड रिलैंक्विश. अगला हमारा शब्द है रीन्स। रीन्स होता है वैसे घोड़े की लगाम, जिससे घोड़े को कंट्रोल किया जाता है। तो यहाँ पे बात कही गई थी एडिटोरियल में कप्तानी की कि किसको क्या मतलब अब कौन कप्तान होगा टी ट्वेंटी का और अपना ओडीआई का और टेस्ट क्रिकेट का, तो किसके हाथों में वो बागडोर होगी, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ था रीन्स। अगला शब्द है रिंकल्स। रिंकल्स का मतलब होता है एकदम से हम इरिटेट है किसी चीज़ से, बिल्कुल एकदम परेशान है किसी चीज़ से, या चुभी है हमें कोई बात, किसी ने कोई बात बोली और हमें थोड़ी चुभ गई वो बात, तो उसको बोला जाएगा रिंकल्स। अगला शब्द है मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट का मतलब होता है ऐसी कोई जगह जो बहुत ज़्यादा भव्य हो, शानदार हो या बहुत ज़्यादा प्रभावशाली कोई व्यक्ति, उसे भी बोला जाएगा मैग्निफिसेंट। मतलब प्रभाव हम दिखाना चाह रहे हैं किसी चीज़ का, या बहुत शानदार या भव्य कोई चीज़ है, दैट इज़ कॉल्ड मैग्निफिसेंट.
अगला शब्द है रेप्लिकेट। रेप्लिकेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को रिपीट करना, दोहराना किसी चीज़ को, उसे बोला गया है रेप्लिकेट। या फिर प्रतिलिपि या कॉपी, फोटोस्टेट जैसे करते हैं, कॉपी बनाना किसी चीज़ की, उसे भी बोला जा सकता है रेप्लिकेट। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। आई होप आपको वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपने वीडियो से कुछ सीखा होगा। प्लीज़ लाइक का बटन अभी तक प्रेस नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.